हलो दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का Almost Phone की एक और नहीं वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे 20-25,000 के रेंज में कौन से सबसे best gaming smartphone है तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको जो phone suggest करूँगा वो अपने price range में best है और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको वही phone क्यों लेना चाहिए gaming के लिए और दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक bonus phone भी बताऊंगा अगर आप 15-20,000 के range में एक best gaming phone ढून रहा है तो आप वीडियो में end तक बने रहो end मैं आपको एक ऐसा phone बताऊंगा जो gaming के लिए एक दम beast है तो गाईस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को like कीजेगा आपने दोस्तों के साथ share कीजेगा और अगर आप ऐसा ही gaming phone related content देखना चाते हैं तो आप हमारे चैनल को चेक कीजेए अगर आपको हमारे चैनल पसंद आए तो उसे subscribe कीजेगा तो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Redmi K20 Pro के बारे में दोस्तों Redmi K20 Pro आज की date में सबसे best smartphone है 25,000 के range में और दोस्तों इस वीडियो में हम इस phone को ज्यादा technical बात नहीं करेंगे बलकि हर चीज practical करके देखेंगे यानि कि इस वीडियो में मैं आपको game खेल कर दिखाने वाला हूँ real में कि ये कैसा perform करता है क्या temperature रहती है इसके लाओ दोस्तों आपको इस phone में front और back दोनों में Gorilla Glass 5 का protection देखने को मिलता है जो कि काफी अच्छा build quality बना देता है और साथ साथ aluminum frame देखने को मिलता है इसके लाओ दोस्तों आपको इस phone में Snapdragon 855 देखने को मिलता है 48 megapixel का camera जो कि laser autofocus के साथ आता है जो कि एक कमाल का इस phone का camera photography बना देता है दोस्तों इस phone में आपको triple camera का setup देखने को मिलता है और 20 megapixel का selfie pop-up camera देखने को मिलता है जो कि एक काफी phone को unique look देता है और साथी साथ ये एक complete package हो जाता है इसके अलाओ दोस्तों आपको इस phone में मिलता है in display fingerprint sensor और 4000 mh की battery जो 27 watt के fast charging के support के साथ आता है इसके अलाओ दोस्तों आपको इस phone में quick charge 4 plus का support देखने को मिलता है यानि कि अगर इंडिया में quick charge 4 plus का charger आता है तो आप उस charger को purchase करके आप इस phone के साथ यूज कर सकते हो वह दोस्तों अगर battery backup की बात करें तो दोस्तों 4-5 गंटा तक आप लगातार एकदम non-stop game खेल सकते हो PUBG को दोस्तों super AMOLED screen होने के कारण battery काफी कम consume करता है अब इस phone की performance की बात करें तो इस phone में हमने खेला था PUBG Mobile और PUBG Mobile की ingame setting की बात करें तो आपको इस phone में मिल जाता है स्मूध ग्राफिक पर extreme setting और HDR graphics पर भी extreme setting देखने हो मिल जाता है जो कि एक कमाल का चीज है तो दोस्तो हमने इस phone में HDR graphics में extreme setting पर game खिल कर देखा और दोस्तो game काफी smooth चल रहा था है एक दो frame drop देखने को मिल रही थी पर दोस्तो अगर phone की temperature की बात करें तो दोस्तो phone लगबग 40-42 degree तक जा रहा था non AC वाले room में तो आप सोच सकते हो कि कैसा perform कर रहा है तो दोस्तो अब आपको पता चल गया होगा कि 25000 के range में ये एक कैसा phone है और दोस्तो मेरे हिसाब से ये एक beast phone है तो दोस्तो अब बात करते हैं कि अगर आप 15-20000 के range में कोई phone लेना चाहते हैं सिर्फ PUBG खेलने के लिए competitive PUBG खेलने के लिए तो दोस्तो आपके लिए best phone है Poco F1 उससे best कोई phone नहीं है 15-20000 के range में PUBG के लिए competitive के लिए सो दोस्तो अगर आप जानना चाहते हैं कि Poco F1 ही क्यों best smartphone है तो मैंने उस पर भी एक dedicated video बनाया है link आपको नीचे description और उपर cards पर मिल जाएगा अगर आपको हमारे चैनल पसंद है तो सब्सक्राइब किजिएगा सो वीडियो को खतम करते हैं गुडबाइ टेक केर